दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel officers defence academy Prayag पर। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारा देश आज़ादी का पचहत्तरवां अमृत महोत्सव मना रहा है और उस उपलक्ष्य में हमारा YouTube channel officers defence academy Prayag लेकर के आया है पचहत्तर स्वतंत्रता सेनानियों की कहानी, पचहत्तर वीर पुरुष, समाज सेवक, समाज सुधारक, उनकी कहानी को, उनकी वीर गाथा को हम अपने चैनल के माध्यम से बताएं। दोस्तों, आज 12 फरवरी है और आज का दिन बहुत ही स्पेशल है। आज ही के दिन महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को वापस लिया था। असहयोग आंदोलन जिसमें विद्यार्थी, सरकारी स्कूल के शिक्षक, वकील, सारे लोग अपने कार्यों का विरोध किया था और जाना छोड़, करना छोड़ दिया था। वकील जाना छोड़ दिए थे कचहरी, विद्यार्थी कॉलेज जाना छोड़ दिए थे। असहयोग मतलब अंग्रेजी, अंग्रेजों के शासन के विरुद्ध असहयोग की भावना आ गई थी। क्योंकि गांधी जी हमेशा अहिंसात्मक तरीके से विरोध करते थे, लेकिन ये असहयोग आंदोलन धीरे-धीरे जा कर के हिंसात्मक रूप ले लिया था और चौरी चौरा में एक घटना हो गई थी और उस घटना से दुखी होकर के गांधी जी ने 12 फरवरी 1922 को बरदोली में कांग्रेस की कार्य समिति होती है और उसमें असहयोग आंदोलन को वापस लेने की घोषणा कर देते हैं और इसके साथ ही असहयोग आंदोलन समाप्त हो जाता है। आज का दिन हमारे लिए एक और घटना होती है और एक और वीर पुरुष की जन्म को हम आज देखेंगे, जिनका आज के दिन जन्म हुआ था 12 फरवरी सत्रह सौ बयालीस में। 12 फरवरी 1742 में महाराष्ट्र के सतारा जिले में जन्म हुआ था। नाम था इनका नाना फडनवीस।
नाना फडनवीस का वास्तविक नाम तो जनार्दन भानु था, लेकिन बाद में इनका नाम नाना फडनवीस पड़ गया था। एक अत्यंत चतुर और प्रभावशाली मराठा मंत्री थे। जब पानीपत का तृतीय तृतीय युद्ध लड़ा जा रहा था, उस समय वे पेशवा की सेवा में नियुक्त थे। वह अपनी चतुराई और बुद्धिमत्ता के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध थे। पेशवा वो होते थे जो प्रधान प्रधान मराठा साम्राज्य के प्रधानमंत्री को ही पेशवा कहते थे और राजा के बाद इनका ही महत्वपूर्ण स्थान होता था, पेशवा का ही महत्वपूर्ण स्थान होता था। इनके अंदर तीन गुण थे। पहला स्वामिभक्ति, दूसरा स्वाभिमान तथा तीसरा गुण था स्वदेश के प्रति स्वाभिमान। और इनके सामने तीन समस्याएँ थी। पेशवा पद के को स्थिर रखना पहली समस्या थी इनकी, दूसरी मराठा संघ को बनाए रखना इनकी एक समस्या थी, और तीसरी जो सबसे बड़ी समस्या थी विदेशियों से मराठा राज्य को रक्षा करना। जो भी अंग्रेज विदेशी थे उन सबसे मराठा राज्य को रक्षा करना इनकी तीन बड़ी समस्या थी। मराठा संघ के घटक सिंधिया, होलकर, गायकवाड़ तथा भोसले थे। ये तीन घटक थे मराठा संघ में और इनमें परस्पर द्वेष और कटुता थी। परस्पर द्वेष और अपने आप में कटुता थी और पक्ष और विरोध में थे, रहते थे। कुछ लोग पक्ष में रहते थे, कुछ लोग विरोध में रहते थे। इनकी प्रेरणा से अनेक षड्यंत्र, विश्वासघात आदि घृणित कार्य करवाए जा रहे थे मराठियों के, मराठा के प्रति। नाना फडनवीस को बड़ी दूरदर्शिता एवं कूटनीतिज्ञता से संघ का कार्य चलाना पड़ता था। मराठा जो संघ था उसका कार्य चलाना पड़ता था। सभी सरदार पेशवा को अपना नेता मानते थे। जितने भी वहाँ सरदार थे सभी लोग पेशवा को ही अपना नेता मानते थे। परंतु पानीपत की तीसरी लड़ाई 1761 के बाद पेशवा का नियंत्रण अत्यंत शिथिल होने लगा था। जो प्रधानमंत्री का नियंत्रण था बहुत ही कमजोर पड़ गया था। साथ ही पेशवा के उत्तराधिकारी के संबंध में मतभेद और आपसी षड्यंत्र की भी चल रहे थे, आपसी षड्यंत्र और मतभेद भी चल रहा था। नाना को दो समस्याओं का हल एक साथ करना था और दोनों समस्याओं का हल उन्होंने बहुत ही निपुणता से किया। अपने स्वाभिमान की रक्षा की तथा मराठा संघ को विच्छिन्न होने से बचाया था। वे अपना पूरा जीवन राज्य के कल्याण के लिए तथा अपने अधिकारियों को की कल्याण की कामना के लिए समर्पित कर दिया था। पानीपत की तीसरी युद्ध के बाद 1770 में जो सत्रह सौ तिहत्तर, सॉरी, पानीपत की तीसरी युद्ध के बाद 1773 में नारायण राव पेशवा की हत्या करवा देना चाहते थे और उसके चाचा राघोबा ने जब स्वयं अपनी राजगद्दी पर बैठना चाहते थे तो नाना फडनवीस ने उसका घोर विरोध किया था। नाना फडनवीस ने नारायण राव के मरणोपरांत, नारायण राव जब हत्या करवा, नारायण राव की हत्या हो जाती है तो उसके, उनके मरने के बाद उनके जो बेटे थे माधव राव नारायण को 1774 ईस्वी में पेशवा की गद्दी पर बैठाकर और रघोबा जो उनके भाई थे, नारायण राय के भाई थे, उनकी चाल को विफल कर देते हैं। दोस्तों, नाना फडनवीस ने तो उनकी चाल को विफल कर दिए और उनके बेटे को पेशवा की गद्दी पर भी बैठा दिए, लेकिन नाना फडनवीस कुछ ही दिनों बाद उनकी मृत्यु हो जाती है और अपने शरीर को त्याग देते हैं। अपने पूरे जीवन में राज्य के कल्याण के लिए तथा राज्य मराठा संघ को बनाए रखने के लिए उन्होंने अत्यंत मेहनत किया था। सत्रह सौ चौरासी में नाना फडनवीस का टीपू सुल्तान से भी युद्ध हुआ था, जिस समय टीपू सुल्तान मैसूर के शासक थे और उसमें उन्होंने टीपू सुल्तान को हरा दिया था नाना फडनवीस ने। हालांकि उसमें अंग्रेजों का कुछ उन्होंने साथ लिया था, लेकिन टीपू सुल्तान को हरा दिए थे। बहुत बड़ा योगदान था उनका मराठा संघ और महाराष्ट्र को बचाने में नाना फडनवीस का। और आज ही के दिन उनका जन्म हुआ था। आगे की क्लास में हम देखेंगे एक और शासक के बारे में। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद, भारत माता की जय।